करे बईयां बले आपनी छोड़ विराने आस और तेरे आगा नदिया भहे तव मरत प्यास अपने आप पर विश्वास कीजिए दुनिया पर विश्वास करेगी दिभ्यांगों को साहनुभूती का नहीं सम्मान और उनको प्रोथसान की जुरत है नमस्कार दर्शको जनसंपर के विशेश कारिक्रम वारता में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ श्वेकान सोनी मध्य प्रदेश का देश में नाम बढ़ाने वाले मान बढ़ाने वाले ग्वालियर जिरे के पैरा सुमर श्री सतेन सिंग लोहिया एक अपनी अनूठी यात्रा पर निकले है वो कन्या कुमारी से कश्मीर तक दिव्यांग जनों को जागरू करने के लिए यात्रा निकाल रहे हैं क्या उनका संकल्प है और इस यात्रा के लिए उनको प्रेणा कहां से मिली इसी पर बाच्चुईत करेंगे हम श्री सतेन सिंग लोहिया हमारे साथ है बहुत-बहुत स्वागत है आपका जन संपर्क में मेरे को बुलाया इसके लिए बहुत-बहुत सुक्री आपको सतेन जी आप कहें कि 28 पदक और 4 अंतरास्ट्री पदक हासिल कर चुके हैं मद्ध प्रदेश का आपने मान भढ़ाया है अंतरास्ट्री पैरा सुमर हैं आप अब यह जो आप यात्रा निकाल रहे हैं क्या यह यात्रा है और इसे हम किस तरह से समझें यह यात्रा मैंने दिब्यांग ससक्तिकर्ण खिलो यात्रा समता और सम्मान के जो जागरुपता है 14 अपरेल को जो बाबा साब दक्टर मभिटकर जी के जहनती के अवसर पर कन्या कुमारी से यह हमने निकाली है और यह 1 मई 2 मई को हम most probably इसको कस्मीर में इसका बहुती समापन करेंगे और समापन करने के बाद एक संदेश पूरे देश के अंदर यह जाएगा कि व्यक्ति के अंदर दिब्यांगों को सानुभूती का नहीं सम्मान और उनको प्रोतसान की जोरत है जैसा कि अभी माननी सिवराज सिंग चौहान माननी मुख्यमंत्री जीन है अभी पिछले ही जब 2 महीने पहले खेलो इंडिया का कारिकरम किया वो मद्द प्रदेश में बहुती सरहानी और एक सकारात्मक उसने संदेश दिया पूरे देश के अंदर दिया कि खेलो के माध्यम से हम अपना सारवणी बिकास्तों करी सकते हैं, हम अपना और अपने जो आसपास युवा लोग हैं, अपने देश में बहुती सकारात्मक उर्जा दे कर उनको प्रोसाहित कर सकते हैं तो इसी लिए दिभ्यांग जो दिभ्यांग से सकती करण यह यात्रा है यह यात्रा उन दिभ्यांग जनों के लिए एक अवेरनेस कारिक्रम है जिन दिभ्यांगों में टैलेंट तो है मगर उसको देखाने के लिए रास्ते नहीं है उनके पास लैक आप नयोलेज है उसको खत करना पुल्वर